और बड़ी खबर इस वक्त की अरविंद केजरीवाल से जूड़ी आपको बता दे जिसमें जानकारी ये मिल रही है कि केजरीवाल ने सीम पद छोड़ने का एलान किया है दिल्ली में आमाद्मी पार्टी के कारियाले में एक संबोधन में उन्होंने इस बात की भोशना की और कहा कि अगनी परिक्षा देने के लिए तैयार हूँ केजरीवाल का सीम पद छोड़ने का एलान दो दिन बाद सीम पद की कुर्सी से इस्तिफा दिये जाने की बात कही है और वो कहरें कि मैं अगनी परिक्षा देने के लिए तैयार हूँ अरविंद केजरीवाल दिल्ली के आमाद्मी पार्टी मुख्याले में इस वक्त संबोधित कर रही हैं आमाद्मी पार्टी के कारे करताओं और नेताओं को और लंबे समय के बाद वापस लोटे अरविंद केजरीवाल जेल से जमानत पर छूट कर आए हैं और अभी चुकि रहाई काफी दूर है रहाई की दोहाई और अरविंद केजरीवाल की अगनी परिक्षा जिनका कहना है कि मैं तयार हूँ अगनी परिक्षा देने के लिए दो दिन बाद मुख्यमंतरी पद से इस्तिफा दूँगा दिल्ली के मुख्यमंतरी अरविंद केजरीवाल ने बड़ा एलान कर दिया अब मुख्यमंतरी अरविंद केजरिवाल इस्तीफा देंगे दो दिन बाद और दो दिन बाद वो इस्तीफा देंगे तो कौन बनेगा दिल्ली का मुख्यमंतरी क्या कुछ उनों ने का ही सुनवाते हैं आपको दोस्तों दो दिन के बाद आज से दो दिन के बाद मैं सीम की कुर्सी से स्तीफा देने जा रहा हूँ और मैं तब तक सीम की कुर्सी पे नहीं बैठूंगा जब तक जंता अपना फैसला ना सुना दे मैं जंता के बीच में जाऊंगा गली गली में जाऊंगा धरगड़ में जाऊंगा और जब तक जंता अपना फैसला ना सुना दे कि केजरिवाल इमानदार है तब तक मैं सीम की कुर्सी के उपर नहीं बैठूंगा मुख्य मंतरी अर्विंद केजरिवाल कह रहे हैं कि दो दिन बाद दिल्ली के सीम पर की कुर्सी से इस्तीफा दूंगा और इस्तीफा देने के बाद तब तक कुर्सी पर नहीं बैठूंगा जब तक दिल्ली की जनता उन्हें एमानदार घोशित नहीं कर दे जब तक दिल् चामिल किया गया है चुकि वो दिल्ली के मुख्यमंतरी थे उस वक्त और इस वज़े से उन्हें मुख्यारूपी बनाए गया। और उन चुनावों की तैयारी के लिए दिल्ली के मुख्यमंतरी और आमादनी पार्टी के मुख्या अर्विंड केजरिवाल को जेल से बाहर होना बहुत जरूरी था ऐसे में अब जमानत तो उन्हें मिल गई है लेकिन इस जमानत में अभी पूरी तरह से उन्हें राहत नहीं मिली है चुकि ये जो जमानत उन्हें दी गई है बहुत ही घोर भारी गंभीर शर्टों के साथ दी गई है और क्या कुछ इस दौरान उन्हें अपने संबोदन में काई ये सुनवाते हैं आपको दोस्तों दो दिन के बाद आज से दो दिन के बाद मैं सी एम की कुर्सी से इस्तीफा देने जा रहा हूं